Hello student, welcome to my channel Ajab Gajab English. आज है डे 86 और आज हम करने जा रहे हैं unseen Passage 3 की प्रैक्टिस। मैंने ऑलरेडी दो प्रैक्टिस जो है आपको करवा रखी है unseen Passage की, जिसमें मैंने आपको सारे टिप्स बताए थे, सारे ट्रिक्स बताए थे कि किस तरीके से आप unseen Passage को सॉल्व कर सकते हो और बहुत ही आसानी से पूरे नंबर ले सकते हो। तो आज हम जो है unseen Passage हमारा तीसरा, इसकी प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। तो चलो आप मेरे साथ प्रैक्टिस करना शुरू करो, फिर देखते हैं कौन जल्दी जो है unseen Passage सॉल्व करता है, आप या मैं। और मुझे पता है मेरे बच्चे तो हैं बहुत ही स्मार्ट, तो वो मेरे से ज्यादा फास्ट कर लेंगे। तो चलो देखें कौन करता है। ये रहा आपका unseen Passage, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। ये चार पैराग्राफ है, ठीक है। एंड ये रहा पांचवा पैराग्राफ, ले लिया स्क्रीनशॉट, वेरी गुड। अब यहाँ पर थोड़ा सा बता देती हूँ, देखो क्या है, कार्बन इमिशन बाय कंट्री, ठीक है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना, उसके बारे में ये जो है पैराग्राफ हमें दिया गया है। चलिए फिर पहला क्वेश्चन ध्यान से देखेगा। पहला क्वेश्चन क्या है, the data given in the graph compare the amount of emission of dash. क्या, nitrogen, carbon dioxide, oxygen, none of these. अभी बताया किसके बारे में है ये जो ग्राफ है, किसके बारे में है, कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। तो बी इज राइट ऑप्शन। आगे बात समझ में। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लीजिए, क्या कहता है, which country has the largest contributor in carbon emission of all in year 2005 in term of percentage increase. याद रखना, in term of percentage increase, ये हमें बताना है। तो आ जाइए फटाफट पैराग्राफ पर, और पैराग्राफ पर अगर आप देखोगे कहाँ पे लिखा हुआ है, कहीं in term of percentage increase, कहीं ना कहीं तो मिल ही जाएगा। चलिए फिर ढूंढना शुरू कर देते हैं, करें ढूंढना शुरू, ठीक है। चलो जी, चलो जी, देखो देखो देखो, ये रहा, कहीं कहीं मिल रहा है। हाँ जी, ये देखो, in term of percentage increase, ठीक है, China was the largest contributor in carbon emission of all, ठीक है, मिल गया। तो क्या इसका आंसर आ जाएगा, सेकंड का आंसर आ जाएगा आपका चाइना। आगे बात समझ में, ठीक है। Question number three, question number three देखिए क्या कहता है, according to the passage which country is the most polluter country, ठीक है, मोस्ट जो है पॉल्यूटर कंट्री कौन है, तो देख लेते हैं यहाँ पर कीवर्ड क्या है, पॉल्यूटर, ठीक है। अब फटाफट देख लेते हैं, फटाफट फटाफट देखो पॉल्यूटर कहीं पे नजर आ रहा है, ये रहा पॉल्यूटर, ठीक है। तो कौन है, यूएसए। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा आपका, यूएसए।
Option C is the right answer है ना आसान? ये तो बड़ा मजा आ रहा है ना यार, कुछ इस तरीके के ग्राफ चार्ट हो तो बड़ा आसानी लगता है करना, है ना। चलो आ जाओ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, ठीक है, क्या कहता है, info one reason for the following based on information in the passage, ठीक है, आपने रीजन देना है, ठीक है, इस पैसेज के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो भी हम अभी वर्ड पढ़ेंगे इसका क्या करता है, surging of CO2 emission in millions ton, कि मतलब क्या CO2 की इमिशन इतनी ज्यादा क्यों हो रही है, इसका क्या रीजन है, ठीक है। अब देखो इसका क्या रीजन हो सकता है, सीधी सी बात है, एक ही रीजन है ना बच्चा पार्टी, क्या कि हमें जो है वर्ल्ड में सबसे ज्यादा पावरफुल बनना है, ठीक है, पैसे के मामले में। आगे बात समझ में, तो इसको आप अपने वर्ड्स में लिख लेना बस। इसमें तो हमें जो पैराग्राफ है ना उसे को भी देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेन तो रीजन ही यही है, पैसा पैसा पैसा, गांधी जी का खेल है सारा। आगे ना बात समझ में। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लीजिए, which country has the lowest emission of CO2 in the graph. सबसे कम जो है CO2 की इमिशन कौन करता है, चलो ग्राफ देख लेते हैं भाई। यहाँ पे देख लो CO2 की इमिशन सबसे कम कौन कर रहा है, जर्मनी, ठीक है, यूके, ठीक है, एंड कनाडा। ध्यान से देखो, यस कनाडा, ठीक है, कनाडा का सबसे कम है अगर आप ग्राफ देखोगे, ठीक है जी। तो चलो लगा देते हैं, कनाडा जो है सबसे कम कर रहा है, ठीक है जी। तो C option is the right option, very good. अच्छा मतलब कनाडा अच्छी कंट्री है, फिर यही समझ लेते हैं हम लोग, है ना। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो देख लीजिए, which country has observe a dramatic rise over the year in CO2 emission. कौन सी कंट्री है, ठीक है, अगर ग्राफ भी देख लो तो पता लग जाएगा कि सीधा ही, ठीक है ना, सीधा ही सबसे ज्यादा चला है। कौन है भैया, बताओ बताओ। तो अगर ग्राफ ही देखो ना यार, तो ये तो चलो बराबर बराबर ही चल रहा है, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे, सीधा कौन गया है देखो, है ना भैया, कौन, चाइना वाले। अरे चाइना वाले पता नहीं क्या चाहते हैं और क्या करके दम मानेंगे ना, समझ नहीं आता, ठीक है। तो China is the right answer. अब देख लीजिए question number seventh. Question number seventh में क्या कहा जा रहा है कि आपने पैराग्राफ फोर में से नियरली को रिप्लेस करना है, मतलब क्या नियरली का सिनोनियम्स ढूंढना है, ठीक है। तो नियरली का सिनोनियम ढूंढना है पैराग्राफ फोर में से, तो सीधी सी बात बताऊं यार, नियरली डैश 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 कोई फिगर दी गई है, मतलब क्या अप्रोक्सीमेटली, यही होगा ना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अप्रोक्सीमेटली। आगे बात समझ में, वेरी गुड। अब देख लो क्वेश्चन नंबर एट्थ, ठीक है, एट्थ में क्या कहा जा रहा है, name two countries which had the same level of CO2 emission in the first and the second decade, ठीक है, पहले और दूसरे डेकेड में सेम होना चाहिए, ठीक है, क्या CO2 की इमिशन। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं, ठीक है ना, आ जाओ, यहाँ पर दिख रहा है कहीं पे कुछ, हमने सेम देखना है फर्स्ट टू डेकेड्स में, मतलब पहले दो वाले देखो सेम कहाँ तुम्हें दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। एक तो कनाडा जो है, कनाडा तो मिल गया, अब कनाडा के साथ ढूंढो, ठीक है, पहले दो डेकेड्स में के आसपास चल रहा हो। यूके एंड कनाडा, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम एंड कनाडा। आगे बात समझ में? ठीक है जी, यही है इसका राइट आंसर। तो दोनों भर देना, कनाडा एंड यूनाइटेड किंगडम। ठीक है बच्चा पार्टी। अब क्वेश्चन नंबर जो नाइन्थ है वो देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आपको ट्रू और फॉल्स बताना है, ठीक है। स्टेटमेंट पढ़ती हूँ और बताना सही है या गलत है, ठीक है। क्या कहता है, the countries have achieved meteoric rise in CO2 emission, ठीक है, कि जो कंट्रीज हैं वो उसमें क्या दिखाई दे रहा है कि CO2 की इमिशन जो है वो लगातार बढ़ रही है। सही है या गलत है? ऑब्वियस सी बात है, ये क्या है, ट्रू है। आगे बात समझ में? यही तो दिख रहा है ना बेटा जी, ग्राफ से देख लो यहाँ पे, अगर आप ग्राफ देखोगे तो यही तो दिख रहा है, यहाँ पे भी बढ़ गया है, ठीक है। चलो इन दोनों का घट गया, ये भी बढ़ गया, यहाँ पे भी बढ़ रहा है, मतलब क्या है कि सीधी सी बात है, ये सही है। आगे बात समझ में? ठीक है जी। अब देख लीजिए क्वेश्चन नंबर टेंथ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ में क्या कहा जा रहा है, which of the following country reported gradual growth in reduction of global CO2 emission, कि ग्लोबल CO2 की इमिशन में, ठीक है, कौन सी कंट्री जो है वो ग्रेजुअली डिक्रीज हुई है, ये बताना है आपको। तो चलिए फटाफट पहले ग्राफ देख ले, कहीं पे लग रहा है कुछ तो हम देख लेते हैं, ठीक है जी। तो अगर आप ध्यान से देखो जिसका डिक्रीज हो, ठीक है, पहले के सालों में, मतलब कि देखो, मतलब कि अगर आप है 1975 में ज़्यादा हो, 90 में ज़्यादा हो, लेकिन 2005 में कम हो, तो 2005 में कम किसका किसका है, ध्यान से समझना। इसका तो बिल्कुल नहीं है भाई, इसका भी नहीं है, इसका भी पाँच में बढ़ गया, तेरा भी पाँच में कनाडा वालों तुम्हारा भी बढ़ गया, ठीक है। कम किस में हुआ है, जर्मनी में देखो पाँच में कम हुआ है ना, ठीक है। अगर यूके में देखो तो यूके में भी पाँच में कम ही हुआ है। आगे बात समझ में, तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा, जर्मनी एंड यूनाइटेड किंगडम। तो चलिए देख लेते हैं राइट ऑप्शन कौन सा है। राइट ऑप्शन है option D, Germany and United Kingdom. बताओ कैसा लगा आज का सेशन, मजा आया ना? मुझे तो बहुत मजा आया। कुछ इस तरीके के unseen Passage सॉल्व करने में ना बहुत ज़्यादा मजा आता है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, और हमेशा की तरह एक ही बात कहूँगी कि अगर लगे कि मेरे चैनल पे आके तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं हुआ, एक मिनट भी तुमने यूटिलाइज किया ना, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम एक और unseen Passage सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.